Hello guys, once again welcome back to my channel. तो आज का वीडियो उन लोगों के लिए होने जा रहा है जो ईटीओ का कोर्स करना चाहते हैं और उनके पास बीटेक का डिग्री है। हाँ, तो anglo eastern में बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी आया है जो उनका एक मई से जो बैच स्टार्ट हो रहा है, ETO 15 batch. Anglo eastern एक बहुत ही अच्छा कॉलेज है। वैसे तो anglo eastern का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है बाकी सारे कॉलेज से थोड़ा हाई है, क्योंकि इनके पीसीएम में भी फिफ्टी सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स चाहिए, क्लास ट्वेल्थ के ओवरऑल में भी सिक्सटी फाइव परसेंट चाहिए और इनके बीटेक डिग्री में भी चाहिए। तो बहुत सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो इनके हाइयर है बाकी कॉलेजेस से, तो बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है। और इनका अभी एक स्पेशल ड्राइव भी आया है जिसमें ये विदाउट फीस आप इनके पोर्टल पे जाकर अप्लाई कर सकते हैं ईटीओ कोर्स के लिए। तो उसी के रिगार्डिंग मुझे आपको जानकारी देनी थी। तो चलिए डायरेक्टली हम चलते हैं इनकी website पे और देखते हैं क्या क्या इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और एग्जाम्स का पैटर्न क्या है, क्या सिलेबस है।
तो ये रहा anglo eastern maritime academy का website है और प्रेजेंटली जी एम ई 42 और ETO 15 के लिए बैच के लिए एप्लीकेशन ओपन है, तो आप यहाँ पे क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए हम ईटीओ का एडमिशन के लिए देखते हैं डिटेल्स यहाँ पे। तो चलिए हम anglo eastern में ईटीओ की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लेते हैं। तो यहाँ पे बी बीटेक डिग्री होना कंपलसरी है, electrical engineering, electronics engineering, electrical and electronics engineering, electronics and telecommunication और कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग। और ये चार साल का कोर्स होना चाहिए, एक यूजीसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से अप्रूव होना चाहिए और एआईसीटीई से अप्रूव होना चाहिए। और मिनिमम 65% मार्क्स एग्रीगेट होना चाहिए, पूरे चार साल का मार्क्स 65% और फाइनल ईयर में भी 65% मार्क्स होना चाहिए। और क्लास ट्वेल्थ में भी मिनिमम 65% मार्क्स इन पीसीएम, और अगर आपने डिप्लोमा के थ्रू बीटेक किया तो डिप्लोमा में भी 65% मार्क्स होना चाहिए। और अगर आगे की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखें इंग्लिश में तो मिनिमम 50% मार्क्स होना चाहिए आइदर क्लास टेंथ या क्लास ट्वेल्थ, किसी में भी अगर आपके 50% मार्क्स से ऊपर है इंग्लिश में तो आप इंग्लिश में एलिजिबल है। और एज लिमिट देखा जाए तो यहाँ पे 28 ईयर्स, मैक्सिमम 28 ईयर्स होना चाहिए और मैरिटल स्टेटस अनमैरिड होना चाहिए। तो और फिजिकल एंड मेडिकल स्टैंडर्ड्स तो डीजीसीपी गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग वो फिजिकली फिट होना चाहिए। और आई साइट के बारे में यहाँ पे लिखा है six by twelve in each eye without visual aids and no colour blindness. तो डिटेल्स के लिए आप यहाँ पे क्लिक करके जो भी मेडिकल स्टैंडर्ड्स हैं वो देख सकते हैं। उसके बाद रजिस्ट्रेशन प्रोसेस यहाँ पे लिखा हुआ है how to apply, payment, seat booking. और इनका एंट्रेंस टेस्ट में पहले पार्ट वन में आपका इंग्लिश, एप्टीट्यूड और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग टॉपिक्स होगा, जो कि दो घंटे का पेपर होगा और टोटल हंड्रेड मार्क्स का होगा, इसमें नो नेगेटिव मार्किंग। और the level of difficulty for this test is based on the degree level for ETO candidates. और अगर आप पहला पार्ट क्लियर कर लेते हैं तो सेकंड पार्ट में आपका पर्सनालिटी बेस्ड क्वेश्चन होगा, ये एग्जाम आपका वन आवर का होगा, तो ये थोड़ा ईजी ही होता है। तो अगर आप ऑनलाइन एंट्रेंस टेस्ट क्लियर कर लेते हैं तो आगे आपका पैनल इंटरव्यू होगा और आपको इसके लिए मुंबई या दिल्ली बुला सकते हैं इंटरव्यू के लिए। उसके बाद अगर आप इंटरव्यू क्लियर कर लेते हैं तो medical examination and eye test. अगर ये सारा आप क्लियर कर लेते हैं तो आपको प्रोविजनल सिलेक्शन लेटर दिया जाएगा और इसके लिए आपको क्लास टेंथ का ओरिजिनल मार्कशीट, क्लास ट्वेल्थ का ओरिजिनल मार्कशीट, बीएससी ग्रेजुएशन जो भी आपने किया है वो आपको सबमिट करना है, passport, medical fitness report, two passport size photographs और payment of initial admission fees. तो ये आप जब उनको सबमिट करेंगे तो आपको प्रोविजनल सिलेक्शन लेटर मिलेगा और फिर offer letter for from Anglo Eastern जो कि आपका स्पॉन्सरशिप लेटर होगा वो आपको मिल जाएगा। उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट आने के बाद आपको एडमिशन मिलेगा। तो यहाँ से आप फ़ी स्ट्रक्चर देख सकते हैं एंग्लो का। तो फ़ी स्ट्रक्चर ये प्रीवियस बैच का दे रहे हैं three lakh seventy thousand total और कॉशन डिपॉजिट मनी है फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़। और ये सारा डिटेल्स आप यहाँ से देख सकते हैं। तो पूरा का पूरी आप मान के चले कि फोर लैक्स रुपीज़ आपका खर्च हो सकता है टोटल पूरे कोर्स करने में। और गर्ल्स के लिए थोड़ा शायद इसमें ये लोग कंसेशन देते हैं, कुछ डिस्काउंट होता है, तो गर्ल्स का अलग से फ़ी स्ट्रक्चर है वो भी हम देख लेते हैं। तो गर्ल्स के लिए three lakhs rupees total fees और caution deposit money fifteen thousand rupees. तो सिलेक्शन होते ही आपको एडमिशन एडमिशन प्रोसेसिंग फ़ीस जो चालीस हज़ार का है वो देना होगा और उसके बाद two lakh seventy five thousand rupees ये आपको फाइनली देना होगा। तो और एडमिशन कैलेंडर देख ले तो अभी जो इनका बैच ओपन है E T O fifteen batch May two thousand twenty four के लिए, ये साल में इनका दो बैच चल रहा है अभी, एक मई में और अक्टूबर में, दोनों फोर्टी फोर्टी सीट्स का है। और यहाँ से ई टी ओ एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस भी मिल रहा है, तो आप यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो इनका बेसिकली एम सी क्यू टाइप का क्वेश्चन होता है। तो जनरल में concept of electricity generation, transmission, distribution, utilization, electronics and communication. दो नंबर है principle of direct and alternating current and circuit, electronics से क्वेश्चन रहेगा, बैटरी से भी क्वेश्चन रहेगा, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट से क्वेश्चन रहेगा, एयर कंडीशनिंग पे क्वेश्चन रहेगा, इलेक्ट्रिक सर्किट एंड फील्ड, फिर आपका signal and system, electrical machine, power system. तो पूरे इंजीनियरिंग के सब्जेक्ट से सारे से आपको क्वेश्चन यहाँ पे आ सकते हैं। फिर इंग्लिश में sentence completion, grammar, vocabulary, comprehension, aptitude में qualitative, quantitative, abstract reasoning, spatial reasoning और लॉजिकल रीजनिंग। तो जो इनका एंट्रेंस एग्जाम है, जो ऑनलाइन टेस्ट होता है, ये कुछ लेवल तक ईजी होता है, लेकिन थोड़ा इनका जो इंटरव्यू होता है वो थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, क्योंकि जहाँ तक मैं अपने एक्सपीरियंस से बताऊँ तो मेरे इंटरव्यू में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे सारे के सारे एप्लीकेशन लेवल के क्वेश्चन थे, डायरेक्ट कोई क्वेश्चन इनका नहीं था।
जो लोग मर्चेंट नेवी में ईटीओ का कोर्स करना चाहते हैं या फिर डीएनएस हो या जीएमई कोर्स, जो भी कोर्स करना चाहते हैं, anglo eastern जो कॉलेज है वो उनके टॉप प्रायोरिटी होती है, क्योंकि एक तो कॉलेज बहुत अच्छा है और यहाँ पे अच्छे इनके anglo eastern के पास बहुत सारे शिप्स हैं, ऑलमोस्ट 600 प्लस शिप्स हैं, तो इनमें वेटिंग पीरियड भी कम हो जाता है और इनकी जो सैलरी है, स्टाइपेंड जो कैडेटशिप में मिलती है वो भी बाकी कंपनियों के कंपैरिजन में सबसे अच्छा है। इसलिए anglo eastern एक टॉप चॉइस रहता है सारे स्टूडेंट्स का। और जब मैं करना चाहता था कोर्स तो मेरा भी anglo eastern प्रायोरिटी था, मैं anglo eastern ही ज्वाइन करना चाहता था, इसके अलावा और कोई कॉलेज ज्वाइन नहीं करना चाहता था। लेकिन मेरे पहले अटेम्प्ट में एंग्लो का इंटरव्यू क्लियर नहीं हुआ था, उसके बाद ही मेरा सिम्स में एडमिशन हो गया था। उस टाइम सिम्स का प्रोसेस एप्लीकेशन ओपन हो गया था और मैंने सिम्स के बारे में पता किया, सब ठीक लगा तो मैंने सिम्स में एडमिशन ले लिया। अदरवाइज मेरा प्रायोरिटी एंग्लो ही था और एंग्लो ही ज्वाइन करने वाला था मैं, अगर मैं सिम्स में पहले ना हो जाता तो।
और जो आप स्क्रीन पे अभी देख पा रहे हो वो एक anglo eastern का स्पेशल ड्राइव है ETO batch के लिए। तो golden opportunity for B B Tech electrical engineering, electronics engineering. So join our upcoming ETO batches. Register only if you meet the below eligibility criteria. So attend online exam from home. So twenty second January को इनका स्पेशल जो ड्राइव है, इसमें कोई फीस भी नहीं है। तो ट्वेंटी सेकेंड जनवरी को इनका एग्जाम है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ भी दिया हुआ है, minimum sixty five percent in P C M और diploma, fifty percent in English, sixty five percent aggregate in B E B Tech four years, minimum sixty five percent in B E B Tech final year और maximum age should be should not exceed twenty eight years. तो इसको रजिस्टर करने के लिए आपको ये क्यू आर कोड यहाँ पे दिया गया, आप इसको स्कैन करेंगे तो आपको एक गूगल ड्राइव मिलेगा, उसमें अपना डिटेल्स डाल दीजिए और आपका एप्लीकेशन फॉर्म हो जाएगा। तो बहुत ही सिंपल ये प्रोसेस है इन्होंने दिया है इस ड्राइव के लिए। तो अगर आप इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मेंटेन करते हैं, मीट करते हैं, तो ज़रूर आपको अप्लाई करना चाहिए। इसमें बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है। Anglo Eastern one of the best college है, आप यहाँ कोर्स कर सकते हैं।
गाइस मुझसे अक्सर पूछा जाता है कि ईटीओ के लिए बेस्ट कॉलेज कौन सा है जो कि स्पॉन्सरशिप देती है। तो गाइस बेस्ट कॉलेज का स्पॉन्सरशिप ओपन है, जाओ जल्दी से anglo eastern college में apply करो, क्योंकि anglo eastern company भी एक अच्छी कंपनी है और यहाँ पे ईटीओ कैडेट को सबसे ज़्यादा स्टाइपेंड भी मिलती है कैडेटशिप में पहले जहाज़ पे, जो कि almost seven fifty to eight hundred dollar है, जो कि हाईएस्ट है कैडेटशिप में जहाँ तक मुझे पता है। तो इस मौका को गंवाना नहीं चाहिए, अच्छे से आप एग्जाम्स की तैयारी करो, इंटरव्यू दो और अपना सिलेक्शन पाओ। और यहाँ पे फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व भी होता है कि फोर्टी सीट्स है, अगर इनका फोर्टी सीट्स भर जाता है तो अगर आपका सिलेक्शन होता है तो उसके बाद ये आपको अपने अगले बैच में डाल देते हैं। तो जैसे ही फॉर्म निकला है तो आप एज अर्ली एज पॉसिबल आप इस पर apply करो और एग्जाम दो, इंटरव्यू दो। तो मैं आप सभी को ऑल द बेस्ट विश करता हूँ और इस वीडियो को यहीं पे अंत करता हूँ। मिलते हैं आप सभी से अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।